जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Unacademy में। This is Manvendra Pratap Singh and let's start today's the Hindu news analysis. बहुत दिनों बाद ये लाइव क्लास शुरू हुई है और बहुत दिनों बाद हम इतनी सुबह सुबह मिले, पर अब आदत डाल लो क्योंकि डेली आपको उठाने की जिम्मेदारी ले ली है मैंने, है ना, इस सेशन के साथ। चलिए चलिए चलिए, तो I think मेरी वॉइस एंड कोई टेक्निकल इशू नहीं है, ये चीज़ मैंने अभी चेक कर लिया है। तो इसी के साथ फिर हम सेशन को जो है शुरुआत करते हैं। बढ़ने से पहले एक बार जस्ट इसको मैं ऑन कर दूं और आप लोग थम्स अप करके मुझे बता दें कि मेरी वॉइस और सब कुछ ठीक है। साथ ही साथ अपने साथ अपने मित्रों के साथ इन वीडियोस को शेयर कर दो, जिससे और लोग भी उठ जाएं सुबह सुबह, है ना, क्योंकि जिम्मेदारी जब ली है सबको उठाने की तो फिर सबको ही उठाया जाए, है कि नहीं? पर ऐसा हो नहीं पाएगा, है ना। <laughs> चलो ठीक है, तो let's start guys, बढ़ते हैं आगे, शुरुआत करते हैं हमारे आज के सेशन की। सबसे पहले जो हमारा सेशन है वो हमारे डेली मोटिवेशन थॉट की से ही शुरू होगा। The expert in anything was once a beginner, ये मैंने बहुत बार आपको बताया और मैं फिर ये बोलना चाहूँगा क्योंकि अब एक कांस्टेंट क्वेश्चन जो है स्टूडेंट्स के थ्रू आता रहता है, वो यही आता रहता है कि सर नहीं हो पा रहा है, या फिर अभी ये चीज़ नहीं आती है, मॉक दे रहे हैं अच्छे नंबर नहीं आ रहे, मेंस आंसर्स लिख रहे हैं अच्छे नंबर नहीं हो रहा है। तो मेरा जो कहना है आप उस बात को समझिएगा कि भैया आईएएस के जो टॉपर्स भी रहे होंगे ना, उन्होंने जब पहले दूसरे दिन तैयारी शुरू करी होगी तो उनका भी कोई अच्छा आ, मतलब रिजल्ट नहीं आ रहा होगा। एक महीने डेढ़ महीने में जब वो भी मॉक वॉक दे रहे होंगे उनको भी समस्या आ रही होगी। तो भैया कोई भी बंदा जब किसी चीज़ का एक्सपर्ट होता है तो वो जब स्टार्ट करता है तो वो बिगनर ही होता है। तो आप लोगों ने भी अभी स्टार्ट किया है तो चीज़ें अगर नहीं आ रही हैं कोई बात नहीं, there will there will come at certain time जब आपको सब कुछ आता रहेगा और आप इन चीज़ों में अच्छा करेंगे। अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, पेशेंस रखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है पेशेंस। तुरंत चीज़ें नहीं होंगी और यूपीएससी में तो खासकर नहीं होंगी जहाँ इतना बड़ा सिलेबस है। तो जब तक सिलेबस एक बार पूरा कवर नहीं करोगे, दो तीन बार रिवीजन नहीं करोगे, तब तक रिजल्ट आपको नहीं दिखेगा। तो बी पेशेंट, लगे रहो और सुबह सुबह आज टारगेट ले लेना कि ये ये चीज़ें आपको करनी है और पूरे दिन उन्हीं चीज़ को करके ख़त्म करना, ठीक है। चलिए, अगर आपने अभी तक गाइस इंडिया का best learning platform Unacademy download नहीं किया है तो वेट किस चीज़ का कर रहे हो, जाओ इसको डाउनलोड करो। इंडिया के बेस्ट टीचर्स आपको इस प्लेटफॉर्म पे पढ़ाते हैं एंड इनसे पढ़ने की अपॉर्चुनिटी को मत गंवाइए, ठीक है। अगर आप इनसे पढ़ने की अपॉर्चुनिटी गंवा रहे हैं तो फिर पता नहीं मतलब क्यों आप ऐसा कर रहे हैं, तो आपको ये अपॉर्चुनिटी नहीं गंवानी चाहिए। और आप इन जो Unacademy की ऐप है इसे प्ले स्टोर ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। आप Unacademy का प्लस Subscription, आप Unacademy का आइकॉनिक Subscription, जो भी आपको अच्छा लगे। प्लस और आइकॉनिक में अंतर क्या है, तो आइकॉनिक में आपको पर्सनल मेंटरशिप मिलती है, पर्सनल गाइडेंस मिलती है। आप आइकॉनिक Subscription ले सकते हैं twelve month, twenty four month, thirty six month. आपने कोड यूज़ करना है MPS, आपको टेन परसेंट का ऑफ मिलेगा, ठीक है।
प्लस आप ऑप्शनल की तैयारी हमारे साथ कर सकते हैं, जीएस प्लस ऑप्शनल का Subscription साथ लेने में भी हमारे यहाँ डिस्काउंट है, तो आप वो भी देख सकते हैं ना। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। प्लस अभी देखो छः महीने आपके प्रीलिम्स के लिए रह गए हैं, इसके चलते हुए ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ दिसंबर से Unacademy ने एक कोर्स लॉन्च किया है प्लस के ऊपर, जिसमें जो हमारे बेस्ट टीचर्स हैं वो इस कोर्स को कंप्लीट कराएंगे अगले सिक्स मंथ के अंदर। और हमारा जो टारगेट रहेगा वो रहेगा प्रीलिम्स 2021। तो अगर आप लोग भी प्रीलिम्स 2021 को देख रहे हैं as a target, as a goal, तो this is just for you, आप ही लोगों के लिए है। जाइए, इसका Subscription लीजिए, इस कोर्स में इनरोल करिए अपने आप को और इन टीचर से पढ़ने की अपॉर्चुनिटी मत गंवाइए। दूसरी चीज़, आप मुझे Unacademy की प्रोफाइल पे फॉलो कर सकते हैं, इस नाम को सर्च करके। नाइन ए एम पे यहाँ पे मेरी मॉडर्न हिस्ट्री की क्लास होती है, तो आप भी इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं। साथ ही साथ इस सेशन की अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो ये है Telegram Channel, जिससे आपको इस सेशन की पीडीएफ मिलेगी, Unacademy Manvendra। तो यहाँ से आपको जुड़ जाना है अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो। तो ये है आज का एडिटोरियल। आज जो एडिटोरियल्स आए हैं न्यूज़पेपर में कुछ इस तरीके से हैं। आज कोई खास ज़्यादा एडिटोरियल आए नहीं है, जो बात देखो साफ है। ये भी कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है, ये फार्म बिल से रिलेटेड है, तो दोनों डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। ऑलरेडी कोविड नाइन्टीन के बारे में दुनिया भर की चीज़ें जानते हो तुम। इधर देखो नेपाल वाला आर्टिकल आया है, ये वैसे तो कल पढ़ा था लेकिन चलो एक बार और देख लेंगे। ये वाला आर्टिकल यार रह गया इधर, पेरिस क्लाइमेट चेंज वाला है ना, ये मैंने देखो कवर करना भूल गया, आज मेरे दिमाग से निकल गया, इसे कल कर लेंगे। और कल का भी the hindu के एडिटोरियल्स में एक आर्टिकल रह गया था, तो उसको भी आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो आर्टिकल है वो है पेंडेमिक रिसाइलेंस। तो ये किस चीज़ से रिलेटेड है? ये आर्टिकल रिलेटेड इस चीज़ से है कि अभी मैंने कल आपको एक आर्टिकल बताया था कि प्राइवेट जो आपके हॉस्पिटल्स हैं, देखो कोविड नाइन्टीन आया, कोविड नाइन्टीन के बाद भारत में एक बात सबको रियलाइज हो गई कि जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वो कितने ज़्यादा हैं। हमने एक दिन एक आर्टिकल भी पढ़ा था जिसमें ये आया था कि भारत के अंदर 70% हॉस्पिटल्स जो हैं वो प्राइवेट हैं, 30% हॉस्पिटल्स जो हैं आपके पब्लिक हैं। और इसके वजह से देखने को ये मिलता है कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स जो हैं अपनी मनमानी करते हैं। जैसे कि आप पब्लिक हॉस्पिटल्स में देख रहे थे जब कोविड नाइन्टीन आया था तो भैया लोगों के पास बेड नहीं अवेलेबल थे, तो प्राइवेट हॉस्पिटल्स वालों ने स्टार्टिंग के अंदर जो बेड्स के प्राइजेस हैं बहुत ज़्यादा हाइक कर दिए थे। फिर सरकार ने इंटरवीन किया और उनको कहा कि भैया इससे ज़्यादा मत करो, इससे ज़्यादा मत करो। तो कहने का मतलब ये कि इनको रेगुलेट करने के लिए भारत में अभी तक कोई लॉ नहीं था, कोई एक्ट नहीं था, जिसके चलते हुए पार्लियामेंट्री पैनल ने जो रिकमेंडेशन दी है उसमें ये कहा है कि एक प्रॉपर एक्ट बनाया जाए इनको भी रेगुलेट करने के लिए। और यही चीज़ इस आर्टिकल में लिखी हुई है कि क्यों इसकी नेसेसिटी है, क्यों इसकी ज़रूरत है। क्योंकि देखो जो प्राइवेट मार्केट है उसका जो शेयर है ज़्यादा है और अभी गवर्नमेंट जो है वो इतने ज़्यादा लेवल पे हर जगह पे हेल्थ सेक्टर में अभी नहीं पहुंची है।
जिसके चलते हुए प्राइवेट सेक्टर को रेगुलेट करने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि जो लोग हैं ज़्यादा प्राइवेट सेक्टर्स में ही जा रहे हैं। हमने एक आर्टिकल और पढ़ा था जिसमें यह आया था कि आयुष्मान भारत के अंदर जो क्लेम लिया जा रहा है इंश्योरेंस वाला, उसमें भी ज़्यादा जो परसेंटेज है वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के जगह प्राइवेट हॉस्पिटल्स के लिए लिया जा रहा है लोगों के द्वारा। इसका भी एक कारण ये रहता है कि लोगों का एक माइंडसेट भी रहता है कि जो प्राइवेट हॉस्पिटल है that they will be better comparatively to the government hospital, but ऐसा केस होता नहीं है। लेकिन दिक्कत क्या होती है ना कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर टेक्नोलॉजीज बहुत रहती हैं, आपको भैया वहाँ पे बेड नहीं मिल रहे हैं, आपको वहाँ पे जाने के बाद पता नहीं कैसे चल रहा है, क्या चल रहा है, डॉक्टर की शिफ्ट है कि नहीं है, पता नहीं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। बट प्राइवेट हॉस्पिटल में अगर आप इमरजेंसी में जा रहे हो, आप पैसा पे कर रहे हो, तो आपको सारी चीज़ें वहाँ पे तुरंत अवेल करा दी जाती हैं। तो ये था पेंडेमिक रिसाइलेंस पहला आर्टिकल। फिर एक आर्टिकल आया है playing a game of brinkmanship in Nepal. देखो नेपाल के अंदर हमने कल पढ़ा था कि जो केपी शर्मा ओली हैं, वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर थे, इन्होंने अपनी सरकार को गिरा लिया है। प्रेसिडेंट को इन्होंने वहाँ के अपनी सरकार को डिसॉल्व करने की अप्रूवल मांगी थी और प्रेसिडेंट ने अपनी कंसेंट दे दी है। और ये मामला वहाँ पे एज ए लीगली भी काफ़ी टेक्नोलॉजीज में फंसा हुआ है, वहाँ की कोर्ट में भी पेंडिंग है। टेक्नोलॉजीज ये हैं कि देखो नेपाल का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो ये कहता है कि कोई भी सरकार पाँच साल से पहले तभी जा सकती है जब वहां पे हंग असेंबली हो। क्या हो? हंग असेंबली। अब ये हंग असेंबली क्या होती है? हंग असेंबली का मतलब ये होता है कि जब किसी पॉलिटिकल पार्टी के पास प्रॉपर सीट्स ना हो, पूरी सीट्स ना हो सरकार फॉर्म करने की, तो उसे क्या बोल दिया जाता है? हंग असेंबली। तो कहने का मतलब ये है इस आर्टिकल का कि नेपाल की जो सरकार है वो पहले देखो, पहले हम बात कर रहे हैं कि अभी हुआ क्या है वहाँ पे। वहाँ पे हुआ ये कि केपी शर्मा ओली ने अपनी सरकार डिसॉल्व कर ली है, जो कि कहा जा रहा है वहाँ के जो जानकार हैं उनके द्वारा कि ये कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन तो यही कहता है कि सिर्फ हंग असेंबली के दौरान पाँच साल से पहले जो है वो आप सरकार गिरा सकते हो। ये तो चलो एक कंटेक्स्ट की बात हो गई। देखो इस आर्टिकल में कुछ बातें उठाई जा रही हैं, वो ये बात उठाई जा रही है कि सबसे पहले तो जो नेपाल है उसकी जो स्टेबिलिटी की जो मिथ थी वो ख़त्म हो गई है। देखो 2017 में वहाँ पे नया कॉन्स्टिट्यूशन आया, ऐसा माना गया कि भैया अब जो है सरकार स्टेबल रहेगी। इससे पहले नेपाल में आज तक कोई भी जो हेड है वो पाँच साल तक अपनी सत्ता को बना के नहीं रख पाए। और कहने का मतलब ये कि जो मिथ था स्टेबिलिटी का नेपाल का कि भैया अब नया कॉन्स्टिट्यूशन आया है, हम स्टेबल रहेंगे, अब चीज़ें बेटर हो जाएंगी, तो वो जो एक मिथ था वो टूट गया है। पहली चीज़ राइटर यहाँ पे ये कह रहे हैं। इसके बाद राइटर यहाँ पे देखो तीन साल के अंदर ही ये चीज़ हो गई है, फिर से इलेक्शन होने की बात हो गई है, तो ये तो वापस पहली वाली सिचुएशन हो गई, भले नया कॉन्स्टिट्यूशन लिया है आप। और जहाँ तक बात करें अगर कि इनकी ओली साहब की, तो इन्होंने जब इलेक्शन कैंपेनिंग करी थी उस दौरान भी इन्होंने यही कहा था कि भैया मैं स्टेबल गवर्नमेंट लाऊंगा, स्टेबल गवर्नमेंट लाऊंगा, और इसी के चलते हुए जनता ने इनको वोट भी दिया था और ये जीते थे, लेकिन स्टेबिलिटी ये फॉर्म नहीं करा पाए। तो पहली समस्या जो ये देखी। दूसरी राइटर यहाँ पे बोलते हैं इंट्रा पार्टी कॉन्फ्लिक्ट।
देखो केपी शर्मा ओली का जो मेन रीज़न रहा है अपने आप को रिजाइन कराने का या सरकार को गिराने का, वो यही रहा है कि उनको पता था कि जो उनके देखो ये मिली जुली सरकार है, उनके जो इंटरनल लीडर्स जो हैं, बड़े बड़े लीडर्स जो हैं, उनका सपोर्ट भी इनको नहीं मिल रहा है। तो इनको पता था कि आज नहीं तो कल सरकार गिरनी ही है, and he wants to come back to the सत्ता। तो अब वो चाहते हैं कि जनता उनको पूर्ण बहुमत दे दे जिससे कि वो सत्ता में आ जाएं, जिससे कि जो ये बड़े बड़े लीडर्स जिनके भरोसे वो हैं उनको उनको जरूरत ना पड़े। तो कहने का मतलब ये कि intra party conflict is there, governance problem तो है ही है यार। देखो केपी शर्मा ओली जी के शासन में करप्शन के केसेस वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़े, लोगों को इसके अगेंस्ट में भी काफ़ी आवाज़ उठाई। दूसरा देखो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जो है इसका मैनेजमेंट बहुत अच्छे से नहीं किया गया। कभी भी कोई प्रॉब्लम आती है वहाँ पे नेपाल में, वहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर है उनसे क्वेश्चन किया जाता है तो नेपाल जो है फिर वो इंडिया का मुद्दा उठा लेता है। सेम चीज़ इन्होंने भी करी थी, जब इनके ऊपर काफ़ी आरोप लगने लगे कि भैया गवर्नेंस अच्छी नहीं हो रही है, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक को आपने रेगुलेट करने के लिए कोई ढंग से काम नहीं किया, चीज़ें अच्छे से मैनेज नहीं करी, तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक मैप जारी कर दिया काला पानी इशू वाला। क्यों करा? क्योंकि भैया भारत की तरफ डाइवर्ट सबका दिमाग कर दें और अपने ऊपर जो बात आ रही है उसको ख़त्म कर दें। तो कहने का मतलब है कि ये सारी समस्याएं जो हैं समय समय पे वहाँ पे देखने को मिलती है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा इस आर्टिकल को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है आप लोगों को भी, कुछ ऐसे बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नहीं निकल रहे हैं, बट आपको पता होना चाहिए थोड़ी थोड़ी चीज़ें, तो इसीलिए मैं इसको ज़्यादा डिटेल में नोट्स वाइज बता नहीं रहा हूँ, सिर्फ समझा, सिंपल सेट समझा रहा हूँ कि क्या यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। इसके अलावा तो नाइनटीन नाइन्टी से आज तक किसी भी गवर्नमेंट ने पाँच साल नेपाल में कंप्लीट नहीं किए हैं, और इस बार बड़ी उम्मीद थी कि जो केपी शर्मा ओली जी हैं ना ये कर लेंगे, बट लग नहीं रहा है। वैसे तो केपी शर्मा ओली जी ने आरोप लगाया है कि भैया भारत का इसके पीछे हाथ है, जो इनका पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी अभी क्रिएट हुई है नेपाल के अंदर। बाकी तो देखते हैं फ्यूचर में कि क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला है, ठीक है। चलिए बढ़े आगे। भाई एक सौ अट्ठारह लोग जग गए, ये बड़े अच्छा काम किया तुमने यार। साढ़े छः बजे मेरे देश के इतने युवा जग गए। हाँ चलो, इससे अच्छी कोई बात ही नहीं हो सकती है। फिर यहाँ पे देखो ये वाला आर्टिकल कल का आर्टिकल है, स्पेक्ट्रम वाला आर्टिकल मैंने डिस्कस नहीं किया है क्योंकि मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन देना चाहता हूँ आज, और फिर आप कल इसको डिस्कस करेंगे। मेरा क्वेश्चन ये, कल देखो एडिटोरियल में एक आर्टिकल आया था स्पेक्ट्रम से रिलेटेड भी, तो वो भी अपने को डिस्कस करना था, और रामानुजन वाला आर्टिकल भी मैंने सोचा यूपीएससी पूछ सकती है, इसको भी डिस्कस करना है। स्पेक्ट्रम वाला हम आज का जो एक आर्टिकल छूटा है और स्पेक्ट्रम वाला आर्टिकल कल सैटरडे में या फिर कल कर लेंगे, सैटरडे में जो कंटेंट कम होता है तो आपके आर्टिकल्स नहीं छूटेंगे, मुझे याद है सारा। मेरा क्वेश्चन आज आप लोगों से ये, आप लोग मुझे एक्सप्लेन करेंगे, डिफाइन करेंगे what do you understand by spectrum, और टेक्निकल वर्ड्स भी नहीं जाना है गूगल में जाके आपने सर्च किया चेप दिया कमेंट में, नहीं, मुझे समझाना है। मान लो कि I am a layman, हम मुझे नहीं पता है और आप मुझे समझाएंगे कि स्पेक्ट्रम क्या है, ठीक है। कल एक आर्टिकल आया था ग्रेटनेस ऑफ श्रीनिवासा रामानुजन, तो इस आर्टिकल को देखते हैं। रामानुजन देखो भारत के बहुत बड़े मैथमेटिशियन थे और ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर जो थे वो इनका जो है जन्म दिवस माना जाता है।
और इनकी अगर हम बात करें 1887 दिसंबर 22 इनका जन्म हुआ था। अगर हम इनकी बात करें तो इन्होंने और सब्जेक्ट्स को अपने पढ़ाई के दौरान नेग्लेक्ट किया, लेकिन मैथ्स के प्रति इनकी बहुत रुचि थी और मैथ्स को इन्होंने बहुत ज़्यादा प्रिय अपना सब्जेक्ट मानते हुए काफ़ी पढ़ाई करी मैथ्स के ऊपर। बाकी और सब्जेक्ट्स को इन्होंने गिव अप कर दिया था। 1908 में इन्होंने अपनी स्टडीज़ को गिव अप कर दिया था, बट मैथ्स के प्रति इनकी जो रुचि थी उसने इनको मैथ्स के प्रति हमेशा अपना आप कह सकते हो कि फोकस रखा। मैथ्स के प्रति इनको जो है आप कह सकते हो कि जो इनका रिसर्च था उसे हमेशा कंटिन्यू रखा। 1910 तक तो काफ़ी गरीबी में ये जीवन काट रहे थे, जिसकी वजह से मैथ्स पे इतना फोकस नहीं कर पा रहे थे। लेकिन फिर रामचंद्र राव जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे नेल्लोर के, उन्होंने इनको मंथली स्टाइपेंड देना शुरू किया। जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर थे ये नेल्लोर के, इनको जब पता पड़ा कि रामानुजन जो जी हैं ये काफ़ी इंटेलिजेंट है, मैथ्स में काफ़ी ज़्यादा जानकारी रखते हैं, तो उन्होंने इनको मंथली स्टाइपेंड देना शुरू किया, जिससे कि ये अपनी रिसर्च एंड पढ़ाई कर सके मैथ्स के ऊपर। फिर क्या हुआ, फिर देखो कुछ समय बीता, चीज़ें बढ़ती गई। दो साल बाद कपल ऑफ ईयर्स उसके बाद रामानुजन साहब की जो है एज ए क्लर्क की तरह जॉब लग गई, तो थोड़ी लाइफ स्टेबल हुई, तो इन्होंने मैथ्स पे फिर फोकस और अच्छे से स्टार्ट किया। साथ ही साथ इन्होंने जो है आ, कह सकते हैं आपकी जॉब भी अपनी कंटिन्यू रखी। फिर इन्होंने एक British mathematician, he is a very famous British mathematician, G H Hardy, कहाँ सुना है आपने इनका नाम मुझे बताना, जी एच हार्डी का। हार्डी और रामानुजन ने मिलकर एक कॉन्सेप्ट का इजाद किया था, वो इस आर्टिकल में नहीं लिखा है, ये भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। तो जी एच हार्डी के साथ मिलके, जी एच हार्डी के कहने पे ये ब्रिटिश गए, ब्रिटेन गए, वहां पे रामानुजन और जी एच हार्डी ने मिलकर काफी सारी रिसर्च करी। 1914 के अर्ली की बात है, और करीबन 20 रिसर्च पेपर रामानुजन साहब ने 1914 से 1919 के बीच में पब्लिश किए, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ, 1914 के आसपास Ramanujan recorded his mathematical results mostly equations in his notebooks. देखो जब ये भारत से इंग्लैंड गए थे उस समय इनके पास कुछ नोटबुक्स होती थी, उसमें इन्होंने काफ़ी सारे जो खोज करी थी वो लिखा रहता था। और जब ये वहाँ जाने लगे तो ये नोटबुक यहीं पे छोड़ गए थे। ऐसी तीन नोटबुक थी और आज की डेट में तीनों नोटबुक जो है ये प्रिजर्व्ड है, कंजर्व्ड है, मतलब अब ये कहाँ पे ये देखना पड़ेगा, बट ये आपके जो हमारे किसी म्यूजियम या कहीं पे होगी या मैथमेटिशियंस के पास होगी जो रिसर्च करते हैं। एक, एक, एक नोटबुक इसमें और इंक्लूड हो गई थी जब ये ब्रिटेन से वापस लौटे थे, तो करीबन चार नोटबुक जो हैं वो हैं वो, ठीक है। इनके पास देखो चार हजार कुछ ऐसे इन्होंने फैक्ट्स दिए हुए हैं जो रिसर्च करके रामानुजन साहब को जो लगा कि ऐसा ऐसा होता है। एक बात रामानुजन साहब जी के ऊपर कही जाती थी, वो ये कही जाती थी कि इनके जो कॉन्सेप्ट्स होते थे ना वो इंट्यूशन एंड इंसाइट्स के ऊपर होते थे। अब इंट्यूशन क्या होता है, इंसाइट्स क्या होता है, ये क्या मतलब है? मतलब ये कि तो कभी-कभी आपका मन कहता है ना कि ये चीज होगी। जैसे मेरा मन कह रहा है कि तुम लोग भैया कल को सबके सब आईएएस बन जाओगे, है ना, ये क्या कह रहा है, ये मेरा मन कह रहा है। तो ऐसे ही इनको मन कहता था, मतलब इनको अंदर से आता था कि ये भैया ऐसा होगा, ये ऐसा होगा। तो कहने का मतलब है कि इन्होंने कभी चीजों को प्रूव नहीं किया।
Ramanujan did not recorded proof of his result, जिसके वजह से इनके जो रिसर्च थे वो आज भी सब के सब आप रिसर्च के पात्र हैं। मतलब आप ये कह सकते हो कि जो इनके कंक्लूजन्स थे, जो इन्होंने फोर हजार, चार हजार, साढ़े चार हजार जो इन्होंने कंक्लूजन्स निकाले हैं, वो आज भी रिसर्च करने लायक हैं और उसको जो हमारे आज के मैथमेटिशियंस हैं उनको प्रूफ करना चाहिए, जो काफी सारे लोग कर भी रहे हैं और आने वाले समय में वो कोशिश भी करेंगे कि इनके जो इंट्यूशन एंड इंसाइट्स के बेसिस पे जो फैक्ट्स थे उसको प्रूफ किया जाए। क्योंकि साइंस क्या कहता है, साइंस यही कहती है कि भैया जो चीज आप प्रूफ कर पाओ वही है। मैथ्स भी यही कहती है, जब तक जो चीज प्रूफ ना हो पाए वो चीज गलत है। तो ये प्रूफ करने के लिए अभी काफी सारा कंटेंट जो है वो इनका मार्केट में है, मार्केट मतलब सोसाइटी में है, और जो फ्यूचर मैथमेटिशियंस आएंगे वो इसको, अ, कवर कर सकते हैं। ठीक है, थोड़ा सा इसमें और है एक दो चीजें जो इसमें मैंने नहीं लिखी हैं, आप इसको यहाँ से पढ़ लीजिएगा एक बार, है ना। ये पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम से और वहां से पढ़िएगा इसे। इसके बाद चलो अब news देखना शुरू करते हैं the hindu की। आज जो इंपॉर्टेंट news अपडेट्स हैं, है ना, ठीक है, ठीक है, चलो ठीक है। तो आज देखो सबसे पहला आर्टिकल ये 20 flyers from UK test positive. देखो कोविड का नया जो एक वैरायटी आई है, म्यूटेशन आया है, और उसके वजह से अभी क्या हुआ है, भारत में एयरपोर्ट पे कंपलसरी कर दिया गया है कि जो भी यूके से आ रहे हैं भैया उनका आरटीपीसीआर टेस्ट हो। तो इसमें अभी देखा गया है कि 20 फ्लायर्स फ्रॉम यूके जो है भारत में अलग-अलग जगहों पे आए थे और सबके सब कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। उसमें वो नया वेरिएंट भी कोविड का उनके अंदर पाया गया है। ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखिएगा। बाकी यार इसमें ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, ये पर डिस्कस करेंगे, बाकी तो कुछ ऐसा है नहीं। ठीक है, चलो तो देखो पहला एक आर्टिकल जो इंपॉर्टेंट आया वो आया fireflies to shine a light for great Indian bustards. Great Indian bustard क्या होती है भाई, किसी को पता है? पहले देख लो। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जो है ना, ये वाला आपका जो पक्षी होता है इसे बोलते हैं। और अगर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की बात करें तो ये प्रोटेक्शन, देखो आप एक चीज ध्यान रखना, यूपीएससी इस तरह एक क्वेश्चन पूछ लेती है कि भैया फला फला जानवर को जो प्रोटेक्शन दिया हुआ है वो इसमें से किस में दिया हुआ है, है ना, क्या ये कौन सी कैटेगरी में, क्रिटिकली इंडेंजर्ड, वन लेबर क्या है। तो आपको जब भी कोई एनिमल news में हो उसके बारे में ये चीज पता होनी चाहिए। तो देखो इसको साइट्स के अपेंडिक्स फर्स्ट में प्रोटेक्शन दी हुई है, जीआईबी को जीआईबी बोलूंगा मैं अभी से, ठीक है, या सिर्फ बस्टर्ड बोल देता हूं, ठीक है, bustard. Schedule first of wild life protection amendment act 2002 में इसको प्रोटेक्शन मिली हुई है। प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी कुछ था, जैसे कि प्रोजेक्ट टाइगर था, प्रोजेक्ट आपका लियोपार्ड है, प्रोजेक्ट एलिफेंट है, ऐसे ही प्रोजेक्ट ग्रेट इंडियन बस्टर्ड भी है, इसमें भी इसको प्रोटेक्ट करने की बात करी है। स्टेट ऑफ राजस्थान ने आइडेंटिफाई किया fencing of bustard breeding grounds किए और इनको प्रोटेक्ट किया, जो एरिया जहां पे रहते थे उनको प्रोटेक्ट किया। तो ये कुछ प्रोटेक्शन के लिए इनको भारत में जो कानून बने हुए हैं उसकी बात करी जा रही है। प्रोटेक्टेड एरियाज कहां कहां पे ये हैं, तो देखो desert national park sanctuary Rajasthan, Rollapadu wildlife sanctuary Andhra Pradesh, Karera wildlife sanctuary Madhya Pradesh. यहाँ पे बात फिर किसकी हो रही है? इस बस्टर्ड पक्षी के प्रोटेक्टेड एरियाज की बात हो रही है। इसको प्रोटेक्शन किसमें मिला हुआ है? And I think this this is critically endangered. जो आईयूसीएन की रेड लिस्ट है ना, उसमें ये किसमें है? क्रिटिकली इंडेंजर्ड, ठीक है, ध्यान रखना ये। इसका नाम क्या है? ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। अब ये news क्या है? news देखो ये है कि ministry of environment forest and climate change ने वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी के साथ मिलके एक यूनिक इनिशिएटिव लिया है, जिसका नाम क्या है? फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर। क्या नाम है? Firefly, Firefly bird diverter. नाम से आप समझ रहे होगे, फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर, बर्ड को डाइवर्ट करने के लिए कुछ सिस्टम बनाने की सोची गई है। देखो एक्चुअली होता क्या है ना, जब बड़े-बड़े पक्षी आपके हवा में उड़ते हैं और जो बिजली की फेंसिंग होती है तो उनको दूर से नजर नहीं आता है कि वहां पे बिजली की फेंसिंग है, जिसके वजह से वो उसके ऊपर आ जाते हैं और फिर उनकी मृत्यु हो जाती है, जिसमें की वजह से आपकी जो बस्टर्ड है इनकी मृत्यु भी काफी सारी देखने को मिल रही थी। अब मामला क्या था, मामला ये देखो छोटे जो पक्षी होते हैं ना वो बिल्कुल एंड मोमेंट पे भी अपने आप को टर्न कर सकते हैं, क्योंकि उनके उतना हैवी वजन नहीं होता है। जैसे आप एग्जाम्पल ले लो भाई, अब जैसे मेरा थोड़ा सा हैवी शरीर है, अब मैं दौड़ूंगा तो मैं तुरंत अपने आप को नहीं रोक पाऊंगा, पर कोई पतला सा आदमी होगा तुरंत रोक सकता है। बात समझ रहे हो? कहने का मतलब यहाँ पे यही है कि ये जो पक्षी थे, बड़े पक्षी थे, जैसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड था हमारा ये, इसकी काफी ज्यादा मृत्यु हो जा रही थी इस वजह से। और करीबन भारत की बात करें तो डेढ़ सौ से कम बर्ड्स जो हैं ये वाले बाकी रह गए हैं। तो अब यहाँ पे समस्या क्या थी, समस्या को खत्म करने के लिए सरकार एक तरीके के साथ आई है, वो तरीका ये है। ये देखो, आप मे भी आपको अंधेरे में नजर आ रहा हो, नहीं आ रहा हो, जो भी है, मतलब लाइट में नजर आ रहा हो, नहीं आ रहा हो, ये बिजली की फेंसिंग जो है ना, इसके ऊपर देखो लाइट लगा दी गई है, बल्ब लगा दिए गए यहाँ पे। अब इससे क्या होगा ना, जब दूर से रात में भी आएंगे, दिन में भी आएंगे, तो वो चमकते हुए नजर आएगा। मोस्टली चलो रात की बात करते हैं, रात में वहां पे लाइट लगी रहेगी तो पक्षियों को ये लगेगा कि यार इसमें आग लगी हुई है, आप समझ रहे हो, पक्षियों को लगेगा कि हमें यहां से नहीं जाना है, वो दूर से ही नजर आ जाएगा, वो अपना रास्ता चेंज कर लेंगे। तो यही है क्या आपका फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर, और ये यहाँ पे इजाद किया गया है आपकी ministry of environment forest and climate change ने मिलके वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन सोसाइटी के साथ मिलके टू प्रोटेक्ट आपका ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। क्लियर हुई ये बात? कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए बढ़े आगे, बढ़ जाएं आगे। बोल नहीं रहे हो यार, ऐसे कैसे काम चलेगा बताओ। चलो इसके बाद देखो क्या है, Western Ghats home to 3387 leopards. देखो एक सर्वे आया है और ये सर्वे जो है किस नाम से आता है, मेरे को 2018 कुछ नाम देखो देखते हैं एक मिनट। द वेस्टर्न घाट रीजन, ठीक है ठीक है, ये रहा status of leopards in India 2018 report आई है, जिसमें ये पाया गया है कि वेस्टर्न घाट जो टोटल है भारत के अंदर वो कंसिस्ट करता है 3387 लियोपार्ड्स, ठीक है। अब इसको यहीं पर रोको, इस news को पहले थोड़ा सा लियोपार्ड्स के बारे में देख लेते हैं। साइंटिफिक नेम इनका होता है पेंथेरा पेंडरस, ठीक है। Schedule first of Indian wild life protection act 1972 के अंदर इनको प्रोटेक्ट किया गया है। अपेंडिक्स फर्स्ट ऑफ साइट्स में है। अभी आपने पीछे वाले को कौन से अपेंडिक्स में देखा था, तुरंत ऐसे कनेक्ट किया करो। वन लेबर है ऑन आईयूसीएन रेड लिस्ट, जो लियोपार्ड है ये वन लेबर है। जो आपका बस्टर्ड था वो क्या था, क्रिटिकली इंडेंजर्ड। 9 सब स्पीसीज होते हैं इसके अलग अलग, जो अफ्रीका और एशिया में पाए जाते हैं। वापस आ जाते हैं इस आर्टिकल के ऊपर। इस रिपोर्ट के अनुसार ये कहा गया है कि भैया भारत के वेस्टर्न घाट के अंदर 3387 लियोपार्ड्स हैं। अब वेस्टर्न घाट क्या है पता है? नहीं पता है तो ज्योग्राफी में मैप जो कहा जाता है ना वो इसीलिए कहा जाता है, बहुत बेसिक है, आपको पता होना चाहिए। मैंने तो यहाँ पे मैप यूज नहीं किया वरना मैं आपको दिखाता। वेस्टर्न घाट आपका साउदर्न एरिया में है और आपको मैप में ये सब चीजें पता होनी चाहिए। एक क्वेश्चन बहुत सारे मित्र पूछते हैं कि सर मैप को कैसे पढ़ा जाए, एक दिन किताब लेके बैठ जाए क्या? नहीं। अब जैसे जो चीज news में आए ना उसी समय उसको पढ़ो। जैसे मान लो मैंने कोई नाम यूज किया, एक वेल्लोर करके जगह है, है ना, वेल्लोर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, वेल्लोर जहाँ पे होता है, वेल्लोर एक जगह है जहाँ पे आपने एक बहुत बड़े बड़े कॉलेजेस के नाम सुने हैं और आपका तमिलनाडु में है ये। तो आपको जैसे मान लो ये नाम यूज हो रहा है तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए इसकी लोकेशन क्या है, जाके देखो। मैंने मैसूर नाम यूज किया तो आपके दिमाग में आना चाहिए मैसूर कहाँ मैं जाके इसकी लोकेशन देखूं। मैं ट्रेवनकोर बोल दूं, ट्रेवनकोर हिस्ट्री में केरला को पहले बोलते थे, इतिहास में मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ ही रहे, तो ट्रेवनकोर कहाँ है ये आपको देखना चाहिए। तो वेस्टर्न घाट आपको पता होना चाहिए, नहीं पता है कोई बात नहीं, आज जाके मैप में मार्क करो और आज के बाद कहीं भूलोगे नहीं, ठीक है। इस तरीके से काम करोगे धीरे धीरे चीजें अपने आप याद होंगी। चलो तो बात करते हैं वेस्टर्न घाट में इतने पाए गए हैं। इसके अलावा कर्नाटका ने टॉप किया है, कर्नाटका के अंदर इकलौते सत्रह सौ तिरासी वन सेवन एट थ्री लेओपार्ड्स पाए गए हैं। सेकंड नंबर पे तमिलनाडु, तो सबसे पहले पे कौन है? कर्नाटका, फिर आता है आपका तमिलनाडु, ठीक है, फिर केरला, बाकी अपने को क्या करना है, फिर गोवा मान लो, चलो चार याद रख लो कोई बात नहीं। और टोटल वेस्टर्न घाट्स में इतने, ठीक है, क्लियर हुआ बात। टोटल भारत के अंदर ऐसा माना जाता है कि तेरह हजार के आसपास आपके जो हैं लेपर्ड्स हैं। वैसे ये संख्या जो है चेंज होती रहती है, मैंने लास्ट टाइम पढ़ा था फोर्टीन थाउजेंड के आसपास, अभी इन्होंने थोड़ा कम बताया है, देखते हैं क्या होता है ना। इसके अलावा तो इसमें और कुछ ऐसा काम का हमारे लिए नहीं है। ये कैमरा ट्रैप सिर्फ लिखा हुआ है किस तरीके से सर्वे किया गया एक्सेट्रा एक्सेट्रा। मोदी जी को अवार्ड मिला है Legion of Merit by Donald Trump. देखो लीगल, लीजन ऑफ मेरिट, लीगन नहीं है, लेजॉन, लीजन बोल सकते हैं ना, लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड आपका जो है डोनाल्ड ट्रंप ने दिया है। एक्चुअली ये यूएस जो है इस अवार्ड को प्रस्तुत करता है, ऐसा नहीं है कि पहली बार भारत में किसी को मिला है, इससे पहले भारत में मिला हुआ है। बट नरेंद्र मोदी जी को ये जो अवार्ड मिला है वो इसलिए मिला है कि इन्होंने इंडिया यूएस के रिलेशन को बिल्ड करने के लिए काफ़ी अच्छा काम किया है और इंटरनेशनल फोरम में इंडिया को इन्होंने एक अलग इंपॉर्टेंस प्रोवाइड करी है, भारत का नाम इन्होंने पूरे विश्व में बढ़ाया है। ठीक है, इस अवार्ड के बारे में थोड़ा सा देख लें उससे पहले। इनके साथ साथ Japanese prime minister Shinzo Abe ji को भी मिला है, साथ ही साथ ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर स्कॉट मॉरिसन को भी ये अवार्ड दिया गया है बाय यूएस। ये अवार्ड जो है द लीगन ऑफ मेरिट जो है ये 1942 में स्टार्ट किया गया था। कब किया गया था गाइस? 1942 में by former US president Franklin D Roosevelt. ये नाम बड़ा फेमस है फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, क्यों है किसी को पता है? कुछ विचित्र काम हुआ था इनके समय में, जल्दी बताओ। ठीक है, और ये बेसिकली ये जो लीगन ऑफ मेरिट अवार्ड है ना, ये यूएस के आर्म फोर्स को दिया जाता है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ यूएस के लोगों को ही देते हैं, नॉन यूएस के लोगों को देते हैं, तभी तो मोदी जी को भी मिला हुआ है, है ना। भारत से इसको मिला है किससे पहले? के एम करियप्पा साहब को। के एम करियप्पा, भारत में ये अवार्ड के एम करियप्पा साहब को भी मिला हुआ है। के एम करियप्पा साहब जो है उनको ये 1949 में यूएस के प्रेसिडेंट हैरी एस ट्रूमन से मिला था, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, और ये हमारे फील्ड मार्शल थे के एम करियप्पा साहब। इसके अलावा ठीक है, अगर हम बात करें कि ये अवार्ड फॉरेन फॉरेन कैटेगरी में, मतलब फॉरेन में किस किस लोगों को दिया जाता है, तो चार कैटेगरी में दिया जाता है इस अवार्ड को फॉरेन के लोगों को। जो चार कैटेगरीज है, एक है आपकी chief commander, commander, officer and legionnaire. ठीक है, बाकी इस आर्टिकल को जब पढ़ोगे, पीडीएफ में मैंने डाला हुआ है, इस वाले पोर्शन से नोट्स बना लेना इस अवार्ड के हिस्ट्री के बारे में और यहाँ पे थोड़ा सा करंट के बारे में, बस। ठीक है, प्री में इस पे क्वेश्चन बन सकता है स्टेटमेंट वाला, तो आपने पता होना चाहिए भाई, नहीं पता रखोगे अपना नुकसान है, तो अपने को पता रखना है। ठीक है, क्लियर हुई बात, समझ में आया? कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है ना? जस्ट अभी एक कमेंट पढ़ा मैंने चितरंजन का, उन्होंने कहा कि सर आपको बहुत अच्छा पढ़ाते हैं आप, लेकिन थोड़ा प्रोफेशनल लगना चाहिए फेस के मामले में। मेरे भाई अब यही दिया है भगवान ने, अब क्या करूं बताओ, मुँह चुचुगा लूँ, ऐसे ऐसे कर लूँ, है ना, मतलब बताओ तुम क्या किया जा सकता है, फेस तो अब यही दे दिया भगवान ने गंदी सी, क्या कर सकते हैं। चलो अगला आर्टिकल है, health data shows India does not need a two child policy PCI. ठीक है भाई, देखो अभी एक सर्वे आया था, हमने कुछ दिन पहले पढ़ा था, N F H S five. जल्दी से बताओ कितने स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज इसमें थे, जो पहला पार्ट हुआ था 22 स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज थे इसके अंदर जिसमें इस सर्वे को लिया गया था।
तो इसके अंदर ऐसा माना गया है, देखो अगर आपको याद होगा 2019 की इंडिपेंडेंस डे की स्पीच मोदी जी की, तो मोदी जी ने भी इस बात को प्रमोट किया था कि भारत के अंदर जो है बच्चों की संख्या लोग ज़्यादा ना करें, क्योंकि फैमिली प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक्चुअली देखो एक कारण ये भी देखने को मिलता है कि हमारे देश में जो गरीब तबका है वहाँ पे जब बच्चों की संख्या ज़्यादा हो जाती है तो उनके घर पे बोझ ज़्यादा पड़ जाता है, क्योंकि ज़्यादा लोगों को उनको संभालना पड़ता है। तो इसीलिए बच्चों को कम करने की बात करते हैं। साथ ही साथ देश की पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर रही थी। तो अब यहाँ पे जो जानकार हैं उनका ऐसा कहना है, क्या कहना है देख लेते हैं। The latest data from the National Family Health Survey provided evidence of an update in the modern contraceptives in rural and urban areas. The improvement in these demands being net a decline in the average number of children born by a woman. कहने का मतलब ये कि जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स होते हैं उसका यूज जो है ये आपका रूरल एरियाज में बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इसके वजह से ये देखने को मिला है कि जो आंकड़े हैं आपके चाइल्ड बर्थ के जो इस तरीके से बढ़ते हैं वो कम हो रहे हैं। ये इंडिया के लिए भी एक अच्छी चीज है और ये हमारे देश के लिए एक बहुत अच्छी चीज है, ठीक है। तो भारत में देखो एक आ रहा था टू चाइल्ड पॉलिसी, आपको याद होगा कि कोई लोग भी दो से ज्यादा बच्चे नहीं कर सकते, अगर आप तीसरा बच्चा करोगे तो फिर उसको गवर्नमेंट जॉब एंड सब जगहों से एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आप जानकार लोगों का ये कहना है कि लगता नहीं कि भारत में टू चाइल्ड पॉलिसी लाने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि अब वैसे भी लोगों का माइंडसेट ऐसा हो रहा है, हम दो हमारे दो या हम दो हमारे एक, इससे ज़्यादा लोग अब ज़्यादा चाहते भी नहीं, क्योंकि देखो बर्डन भी बढ़ रहा है। दूसरा सोसाइटी का आज की डेट में सेटअप भी ऐसा हो चुका है कि लोगों को इतनी अकल है कि भैया पढ़ाना है लिखाना है तो दो ही रखें, ज़्यादा ज़्यादा मत करें। गाँव में भी लोग जागरूक हो रहे हैं, सरकार की विभिन्न विभिन्न स्कीम उनको जागरूक करने के लिए वो भी काम में आ रही है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट जो कॉन्ट्रासेप्टिव्स पहले टैबू की तरह थे वो आजकल इजीली अवेलेबल है, लोग उसकी वैल्यू समझते हैं, लोग उसका यूज करते हैं, जिसके वजह से संख्या धीरे धीरे कम देखने को मिल रही है, ठीक है। 2019 की मोदी जी की स्पीच में भी उन्होंने इस बात को साफ साफ कहा था कि जो बच्चे हैं हमारे देश में जो है पॉपुलेशन कंट्रोल बहुत जरूरी है और मतलब वो एक वेरी नेसेसिटी है फ्यूचर जनरेशंस के लिए, अगर हम चाहते हैं कि देश की हालत फ्यूचर में अच्छी रहे, ठीक है। यहाँ देखो कुछ आंकड़े दिए हुए हैं कॉन्ट्रासेप्टिव यूजेस में आंध्र प्रदेश सबसे नंबर वन पे है 70.8, ये 22 वाली में से ही है। अभी इसमें बहुत बड़े बड़े स्टेट जैसे कि उत्तर प्रदेश, बिहार, ये सब इंक्लूडेड ही नहीं है, मध्य प्रदेश। तो इसमें अपन देख लेते हैं आंध्र प्रदेश 70.8% यहाँ पे यूज होता है, फिर कर्नाटका, तेलंगाना, महाराष्ट्र, गुजरात, केरला, बिहार, ठीक है। बिहार है इसमें इंक्लूडेड। आई थिंक उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश नहीं थे, और भी दो चार स्टेट से देखना पड़ेगा, महाराष्ट्र भी है इसमें, तो चलो देखते हैं, है ना। इसके बाद वैसे पता है क्या, ये दूसरा सर्वे है यार, मतलब ये वाली जो आंकड़ा दिया गया है ना, ये दूसरे सर्वे के बेसिस पे दिया गया है, इसीलिए इसमें यूज किया गया है महाराष्ट्र को। If I am not wrong ना, जो 22 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज का जो सर्वे हुआ था, इसमें आपके महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश ये लोग इंक्लूडेड नहीं किए गए थे, ठीक है। इसके अलावा इसमें और हमारे काम की कोई चीज ज्यादा है नहीं, ठीक है। इसके बाद क्या है, China slams US over Tibet bill, South China Sea trespass, ठीक है। कोई डाउट पहले इतने से रिलेटेड किसी को हो तो बताओ, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है।
चलिए जल्दी बताइए, कोई डाउट तो नहीं इतने में? अब मुझे हंसी आ रही हो कमेंट पढ़ के, लेकिन क्या बताऊं मैं। चलो ठीक है, आ, मैं आपकी बात को बिल्कुल गौर करूंगा यार। क्या नाम है भाई का? Chitranjan Malik. I will definitely try कि मैं सिक्स थर्टी ए एम पे नहा धो के बिल्कुल तैयार होके बाल बाल बिल्कुल चिपका के, और जैसा आपको लगे, मतलब फॉर्मल्स तो क्योंकि हमें अलाउ नहीं है पहनना, वरना फॉर्मल्स पहन लेता मैं, बट टी शर्ट ही पहनना अलाउ है तो टी शर्ट तो पहनना पड़ेगा, और यही जैकेट हमें अलाउ है पहनना तो ये भी पहनना पड़ेगा। But I will definitely try कि आप जिस तरीके से मुझे प्रोफेशनल देखना चाहते हैं मैं वो भी करूँ गुड एनालिसिस के साथ, क्योंकि आपको कह रहे हैं एनालिसिस अच्छा लगता है, बट आप मुझे प्रोफेशनली देखना चाहते हैं तो today I will try to learn कि how to look professional. YouTube जाके करता हूँ फिर उसको इम्प्लीमेंट करता हूँ, ठीक है, डोंट वरी। चलो, China slams US over Tibet bill, South China Sea trespass. मामला क्या है? मामला यहाँ पे देखो, यूएस जो है डोनाल्ड ट्रंप का आखिरी मंथ चल रहा है ये, तो डोनाल्ड ट्रंप हलचल तो पूरी मचाना चाह ही रहे। तो उन्होंने भैया एक अभी जो है एक नया टाइप का जो बिल है ये लेके आए हैं, उसका नाम मैं अभी बताना भूल रहा हूँ दिमाग से यार। तब तक आप लोग सोचो व्हाट इज अस्काई लामा। आप कहोगे सर दलाई लामा तो सुना है मैंने, अस्काई लामा क्या है? कितनों को पता है अस्काई लामा क्या है? जल्दी बताओ। ठीक है, इसका नाम क्या है? Tibetan policy and support act, TPSA. TPSC का बेसिकली जो ये जो एक्ट है, देखो तिब्बत का क्या है, तिब्बत चाइना क्लेम करता है हमारा है, और यूएस अगर उसमें इंटरफेयर कर रहा है तो चाइना को दिक्कत तो होगी, वो कहेगा भैया हमारा इंटरनल मैटर है, आप इसमें क्यों बोल रहे हो। तो समस्या यहाँ पे ये खड़ी हो गई है। समस्या जब ये खड़ी हुई है तो यूएस ने इस एक्ट को लाया, इसका नाम है TPSA, Tibetan policy and support act, जिसके अनुसार दलाई लामा चूज करेंगे कि अगला हेड वहां का कौन होगा। लेकिन जो आपका चाइना है वो ये चाहता है समय समय पे कि भैया वो जिन बंदों को चुने वही वहां का हेड हो। तो ये बेसिकली ये बवाल है। इसके अलावा साउथ चाइना सी में जो टेस्ट पास हुआ है उसके चलते हुए बवाल चल रहा है। लेकिन एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा कि अस्काई लामा क्या है, बताओ जल्दी जल्दी बताओ। मैं आपको बता देता हूं अस्काई लामा क्या होता है। देखो एक प्रोसेस है जिसको जैसे दलाई लामा क्या है, कोई बंदे का नाम है, किसी पोस्ट का नाम है। दलाई लामा एक पद का नाम है जिसमें समय समय पे विभिन्न विभिन्न व्यक्ति जो हैं वो चेंज होते रहते हैं। उसी तरीके से अस्काई लामा भी एक पद का नाम है जो विभिन्न विभिन्न समय में चेंज होती रहती है। अस्काई लामा क्या होता है, देखो दलाई लामा जो बनते हैं, ठीक है, मान लो कोई दलाई लामा है, ठीक है, ये दलाई लामा है एक्स, और अब ये जब हटेंगे तो दूसरा दलाई लामा बनेगा। तो जो दूसरा बंदा दलाई लामा बनेगा, प्रोसेस ये होती थी अभी पहले तक कि बचपन में जब कोई नया बच्चा पैदा होता था उसी समय जो उस समय के दलाई लामा होते थे वो चूज करते थे कि ये बच्चा बड़ा होके क्या बनेगा, अगला दलाई लामा। अब वो किस तरीके से चूज करते थे ये टेक्नोलॉजीज पे हम नहीं जा रहे, बस अपन इतना समझ रहे हैं कि दलाई लामा चूज करते थे जैसे ही न्यूबॉर्न बेबी को कि ये अगला दलाई लामा है, ठीक है। उस बच्चे को क्या बोल दिया जाता था, अस्काई लामा। क्या बोल देते थे, अस्काई लामा। जो बच्चा फ्यूचर में दलाई लामा बनेगा उस बच्चे को क्या बोल दिया जाता था, अस्काई लामा। लेकिन अभी ये प्रोसेस खत्म हो गई है। क्यों खत्म हो गई है? एक्चुअली हुआ ये था कि जो लास्ट अस्काई लामा थे जो चूज किए गए थे दलाई लामा जी के द्वारा, उनको चाइना ने किडनैप कर लिया था और उनके जगह पे एक प्रॉक्सी भेज दी थी। प्रॉक्सी का मतलब चाइना ने असली दलाई लामा जिसको चूज किया गया था उसको भेज दिया, जो अस्काई लामा चूज किया गया था उसको अपने किडनैप कर लिया, उसके जगह पे एक दूसरे बंदे को जो उनका ट्रेन आप बंदा बोल सकते हो या फिर जो उनके इन्फ्लुएंस में जो बंदा रहा हो उसको भेज दिया कि ये भैया अस्काई लामा है। ये बात पता पड़ी तब फिर उसके बाद दलाई लामा जो अभी फिलहाल है उन्होंने ये निर्णय लिया कि अब इस प्रोसेस को खत्म करो और अब ये अस्काई लामा का कॉन्सेप्ट खत्म होगा, अब इलेक्शन से चूज करो कि अगला दलाई लामा कौन बनेगा। उसके बाद भी अभी काफी बवाल चल रहा है, चाइना अपनी तरफ से कर रहा है, वो इधर ही कर रहा है, तो ये सब चीजें हैं। लेकिन अस्काई लामा क्या ये समझ में आ गया आपको? ठीक है, अच्छी बात है। तो this, this is it guys. जल्दी से एक बार रिवाइज कर लेते हैं आज हमने क्या क्या पढ़ा है ना। एडिटोरियल्स देखे हैं कुछ हमने आज, है ना। एक तो ये देखा पेंडेमिक रिसाइलेंस, यार एक एडिटोरियल और आया हुआ है इसमें इंपॉर्टेंट, तो क्या बोलूं मैं इसे, डिलेइंग द इनएविटेबल, ये आपने पढ़ रखा है, पढ़ लेना, सब चीज रिपीट ही है, कुछ इसमें नया नहीं था। एक आर्टिकल हमारा ये वाला है क्लाइमेट चेंज वाला, इसको कल डिस्कस करेंगे। ये दिमाग से निकल गया कि यार यहाँ पे भी कुछ लिखा हुआ है, समझ रहे हो। चलो, और एक आपसे मैंने स्पेक्ट्रम वाला क्वेश्चन पूछा है, वो बताइएगा कमेंट सेक्शन में, फिर वाला एडिटोरियल भी डिस्कस करना है। तो पहला आर्टिकल था पेंडेमिक रिसाइलेंस, सेकंड था playing a game of brinksmanship in Nepal, Nepal की जो इंटरनल हालत है उससे रिलेटेड। फिर श्रीनिवासन रामानुजन के बारे में हमने कुछ पढ़ा जाना। एक क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा है, हार्डी एंड रामानुजन नंबर बोला जाता है किसी को, मुझे नाम भी मेरे मुंह से निकल गया, हार्डी रामानुजन नंबर क्या है बताओ, what is Hardy Ramanujan number. मैंने तीन क्वेश्चन आज आपसे पूछे, तीनों के आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए, ठीक है। इसके बाद हमने देखा हिंदू पे आए तो हमने ये फायर फ्लाइज देखे, है ना, हमने बस्टर्ड के बारे में पढ़ा भी, हमने लेपर्ड्स के बारे में पढ़ा, हमने इसकी पूरी कहानी भी पढ़ी। फिर हमने मोदी जी को जो लेगन ऑफ मेरिट अवार्ड मिला ये पढ़ा, और किसके द्वारा दिया, आ, दिया जाता है, यूएस के द्वारा स्टार्ट किया गया था, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट के द्वारा 1942 में इसको शुरू किया गया था। इनसे पहले भारत में के एम करियप्पा जो कि फील्ड मार्शल थे उनको भी ये मिला हुआ है, ठीक है।
टू चाइल्ड पॉलिसी जरूरी नहीं है, क्यों जरूरी नहीं है? टू चाइल्ड पॉलिसी पे देखो क्वेश्चन आ सकता है मेंस के अंदर, ठीक है। अब इसी तरीके से चीज़ों को यूज़ किया जाता है। टू चाइल्ड पॉलिसी में जो मेंस के अंदर क्वेश्चन आएगा उसमें आप इसके जो कुछ फैक्ट्स हैं वो इंक्लूड कर सकते हो। तो ये चीज़ें इस तरीके से कनेक्टिविटी बनानी है। और थोड़ा सा नोट्स आप एक तरीके से, मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, मैं बहुत जल्द अभी एक दो दिन के अंदर सेशन लेने वाला हूँ कि how to read newspaper and make notes from it, तो अपन उसमें पढ़ेंगे। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि मेंस के लिए ना एक काम ये किया करो कि हर सब्जेक्ट के लिए एक छोटी छोटी कॉपी बना लो, उसमें सिर्फ इंपॉर्टेंट जो आपको कीवर्ड्स उस सब्जेक्ट के लगते हैं, important definition, important facts, important indexes, जो भी आपको लगे उस सब्जेक्ट से रिलेटेड वो आप वहां पे डालिए। क्योंकि मेंस के टाइम पे आपको एक ऐसी शॉर्ट कॉपी चाहिए रहेगी पंद्रह बीस पच्चीस तीस चालीस पचास पेज की, जिसको आप रिवाइज करें तो काफ़ी कुछ कंटेंट मिल जाए आंसर लिखने के लिए, क्योंकि कहानी दिमाग में रहेगी। लेकिन अब आप कहोगे सर हम तो डेफिनेशन जाके बनाएंगे, भैया तुम फेडरलिज्म की जाके डेफिनेशन बनाओ एग्जाम में, कोई दिक्कत नहीं है, बनाने को कोई भी बना देगा, जब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है आप डेफिनेशन बना लोगे। लेकिन जो काम आप चालीस सेकंड में कर सकते थे वो काम आप अब तीन मिनट में करोगे। डेफिनेशन बनाना मतलब सोचना, ग्रामर चेक करना, इंग्लिश फॉर्म करना, हिंदी फॉर्म करना, याद रहेगी फटाक से लिख दिया। बात समझ में आ रहा है? Noun is the name of person, place और थिंग, याद है ना अपने को? नाउन समझते हो क्या है, सबको समझ में आ रहा है। संज्ञा, लेकिन संज्ञा की जो डेफिनेशन है, नाउन की जो डेफिनेशन है, जिसको याद है पर्सन, प्लेस और थिंग, वो तुरंत जाके लिखेगा। जिसको याद नहीं है फिर वो लिखेगा कि noun is something which have name of person, maybe place, maybe thing, ऐसे ऐसे करके। समझ में आई मेरी बात? समझ में आ गई होगी। जब खीर जो है वो सीधे उंगली से निकल सकती है तो टेढ़ी उंगली क्यों करनी है ना। मैंने उल्टा बोल दिया है तो बात समझ लेना, बात समझ में आई हो तो। इसके बाद यहाँ पे ये वाला हमने आर्टिकल पढ़ लिया, फिर हमने कुछ नहीं पढ़ा, हमने सेशन को वाइंड अप किया। लास्ट में अगर गाइज आपने अभी तक Unacademy का Subscription नहीं लिया है, जाइए Subscription लीजिए, कोड यूज करिए MPS, और हमारा जो सिक्स मंथ का प्रीलिम्स 21 को मद्देनजर रखते हुए कोर्स है इक्कीस, इक्कीस दिसंबर से लॉन्च हो चुका है। साथ ही साथ 24 मंथ का भी हुआ है, 36 मंथ का भी हुआ है, तो वो सब भी आप चाहें तो इनरोल कर सकते हैं। दूसरी चीज़, फेस्टिव सीजन किनारे है, क्रिसमस, न्यू ईयर, और एक चीज़ मेरा जो हमेशा कहना होता है, मैं फिर बोलूँगा आप लोगों से कि दिमाग में ये चीज़ रख के मत चला करो कि यूपीएससी का मतलब ये हो गया कि पूरी दुनिया से कट ऑफ हो जाओ। किसी के लिए वो चीज़ वर्क करती है, किसी के लिए वो वर्क नहीं करती है, ठीक है। तो just take it as an exam, इसको एग्जाम की तरह लो। ऑफ कोर्स आपका ये एम है तो इसको आपके ड्रीम की तरह भी लो, लेकिन साथ में दो तीन घंटे निकाल लिया करो इंजॉयमेंट के लिए भी। तो न्यू ईयर ईयर पे अगर थोड़ा मन मन करे तो बाहर चले जाना, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है।
एक दिन अगर दो घंटे कम पढ़ोगे कोई इशू नहीं है, अगले दिन दो घंटे कवर कर लेना। पर दिमाग देखो क्या है ना, देखो एक सिंपल सी बात है, जब तक आपकी बॉडी रिफ्रेश नहीं रहेगी ना, बॉडी आपकी एनर्जेटिक नहीं रहेगी ना, आप इफिशियंसी आपकी डाउन होती जाएगी। जैसे कोई मशीन है, मशीन के अंदर जब तक ग्रीसिंग नहीं करी जाएगी तो उसकी इफिशियंसी कम हो जाएगी। आपके लिए ग्रीसिंग क्या है? हैप्पीनेस। आपके लिए ग्रीसिंग क्या है? थोड़ा सा जिस रूटीन से आप चल रहे हैं उस रूटीन से एक दो तीन घंटे का ब्रेक, दिन का नहीं, दो तीन घंटे का ब्रेक। तो पूरे दिन में भी आप कुछ ऐसे काम में अपने आप को इन्वॉल्व करिए जिससे आपको मजा भी आए। जैसे कि अगर आपको म्यूजिक अच्छा लगता है म्यूजिक सुनिए, आपको कुछ खेलना अच्छा लगता है, क्रिकेट खेलना अच्छा लगता है, आधे एक घंटे खेल आइए। और हेल्थ इज वेल्थ भाई, हेल्थ पे भी ध्यान दोगे तो ही तैयारी भी अच्छी कर पाओगे। थोड़ा सा आधे एक घंटे प्राणायाम कर लिया, योगा कर लिया, रनिंग कर ली, बाहर घूमने चले गए, तो ये काम करते रहो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। ऐसा नहीं होता है कि कमरे में बंद करके बैठने से पढ़ाई करके टॉपर बन जाओगे, निकल जाएगा एग्जाम, ऐसा कुछ नहीं है, कहीं नहीं लिखा हुआ, ऐसा किसी ने भी नहीं किया है। कुछ लोग करते हैं, किसी के लिए वर्क करता है, किसी के लिए वर्क नहीं करता है। तो मेरा ऐसा मानना है कि आपको दूसरे वाले कैटेगरी में रहना चाहिए। तो that's it guys, this is our session. I hope session अच्छा लगा होगा। Now five minutes are with you, आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी समस्या हो, पूछिए जल्दी। हार्डी रामानुजन नंबर किसी ने बताया वन सेवन टू नाइन, ठीक है, वेल डन, बहुत अच्छे। अब मैथ्स मेरी कमजोर है, ऐसा क्यों है ये मुझे नहीं पता है। ऑल दो मेरी इलेवन ट्वेल्थ में मैथ्स थी, बट मैथ्स मेरी बहुत वीक है, तो लॉजिक तो नहीं पता इसके पीछे का, लेकिन one seven two nine is Hardy Ramanujan number. Happy Christmas Sumi two two seven. चलिए, कोई डाउट्स, कोई समस्या भाई जल्दी बताओ, समय ना लगाओ। और मेरे वो भाई कहाँ गए प्रोफेशनल वाले यार, नाम क्या था भाई का, चित्रंजन। तो चित्रंजा या चित्रंजन जो भी नाम है भाई आपका, तो आज मैं जाऊंगा यूट्यूब पे सर्च करूंगा how to look professional और फिर मैं उसको इम्प्लीमेंट करूंगा and I will definitely try भाई, है ना। Saroj academy saying sir commerce वाले कैसे चलें, it's completely new path for me. ये भाई कोई कितना ही बड़ा आर्ट्स लेके बैठा हो, कोई कितना ही बड़ा साइंस लेके बैठा हो, यूपीएससी जो है वो सभी के लिए न्यू पाथ है। It's very different from whatever we study in class twelfth, class eleventh. तो कोई दिक्कत नहीं कॉमर्स वाले भाई, आप अपना ऑप्शनल पहले अभी देख लीजिए, आप अभी क्या कर रहे हैं, ग्रेजुएशन में हैं या फिर फर्स्ट ईयर में हैं, देखो सबसे सही चीज़ होती है ऑप्शनल की तैयारी करना, अगर आप चार पाँच साल अभी दूर हो अपनी यूपीएससी के एग्जाम से, ठीक है। अगर आप ग्रेजुएशन में हो, आप कॉमर्स से रिलेटेड ही कुछ कर रहे हो, तो जाओ पहले तो ऑप्शनल की लिस्ट उठाओ, देखो कि क्या आपके मतलब का सब्जेक्ट है, कुछ मतलब सब्जेक्ट का आता है तो उसको अपना ऑप्शनल चूज कर लो, और फिर अभी से जो ग्रेजुएशन के दौरान आप अपने ऑप्शनल पर अच्छे से फोकस करिए। जैसे कि किसी का लॉ ऑप्शनल होता है तो ग्रेजुएशन में लॉ पे फोकस करे, कोई पॉलिटिकल साइंस से पढ़ रहा है तो भैया पॉलिटिकल साइंस पे फोकस कर ले, आपका ऑप्शनल हो जाएगा, सोशियो पे कर ले, ज्योग्राफी पे कर ले। तो कहने का मतलब है कि ऑप्शनल आप तैयार कर सकते हो बहुत अच्छे से। सर नेपाल में one political party seventy one is the sum of the cube of two different parties, that is. तो सुशांत मैथ्स में अच्छे लग रहे हैं, इन्होंने बताया कि वन सेवन टू नाइन क्या है। One seven two nine is the sum of the cube of two different pairs, one and twelve and nine and ten. Sushant मेरा अभी भी ऊपर से गया भाई, मैथ्स से बड़ी बेवफा, रात में पढ़ो सवेरे सफा, है ना। करंट अफेयर्स के लिए भी यही बोलते हैं। Roshni Singh sir, why China has communist party system? बना हुआ है वहां पे पहले से ही, है ना। चलिए नौ बजे मिलते हैं फिर मॉडर्न हिस्ट्री की क्लास में, आ जाना भाई। मानवेंद्र ट्वेंटी एट है प्रोफाइल Unacademy पे, या Manvendra Pratap Singh भी सर्च कर लेना, ऐसी अनप्रोफेशनल फोटो मिलेगी वहाँ भी, है ना, तो फॉलो कर लेना। आप बोलोगे सर भाई मजे ले रहे हैं ना। Sir how to reservation category, Shiv Prasad I didn't get you, how to reservation category means. Saroja is saying clear net just now, तो congratulation Saroja for clearing net. चलो भाई चलें, खत्म करें कहानी। और जितने भी भाई हमारे कल क्रिश्चियन, जितने भाई बहन हमारे कल क्रिसमस सेलिब्रेट करने वाले हैं, merry Christmas to all of you. और अच्छे से मनाइए, खुश रहिए, एंजॉय करिए। कोविड में थोड़ा सा ध्यान भी रख लीजिएगा, बाकी तो चलता रहता है ना, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए take care guys, bye, see you tomorrow at six thirty A M. अब हमारी क्लास डेली सिक्स थर्टी ए एम पे होगी, आपको उठाने की जिम्मेदारी मैंने ले ली है, तो उस जिम्मेदारी का मैं पालन करने की कोशिश करूंगा। किसी दिन खुद नहीं उठ पाया तो अलग बात है, है ना, पर कोशिश पूरी करूंगा, है ना। नहीं यार उठ जाऊंगा, बट कभी-कभी होता है ना अलार्म अलार्म नहीं बचे, अब अपन तो अकेले रहते हैं भाई, मम्मी पापा पापा तो है नहीं यहाँ पे साथ में कि भाई डंडा पड़ा, जैसे मम्मी घर में मार देती थी कि उठना है, पानी डाल दिया, तो अब ये सब हमें खुद ही करना पड़ता है ना। तो थोड़ा आप लोग भी समझदार हैं, कोशिश पूरी रहेगी, डेली सिक्स थर्टी पे आएंगे। किसी दिन अगर बाय the way पंद्रह बीस मिनट लेट हो गए तो कॉपरेट करना, बाकी ऐसा होगा नहीं। प्लस ध्यान रखो, हंसते रहो, पढ़ाई करते रहो। See you at nine A M वाली क्लास, एंड टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।